ओम नारायण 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 नारायण। सभी मित्रों को राम राम। दोस्तों, भारत स्वतंत्र होने से पहले ब्रिटिशों के द्वारा और स्वतंत्रता के बाद में वामपंथी इतिहासकारों के द्वारा या उन वामपंथी इतिहासकारों को सपोर्ट करने वाले राजनेताओं के द्वारा या कई सारे तथाकथित इंटेलेक्चुअल्स के द्वारा या कई सारी देश विरोधी ताकतों के द्वारा भारत के विरुद्ध इतने सारे षड्यंत्र हुए हैं, इतने सारे षड्यंत्र हुए हैं कि जिसकी आपको और हमें कल्पना ही नहीं है। और सबसे ज़्यादा दुख की बात यह है कि आज कला और साहित्य के क्षेत्र में, फिल्म इंडस्ट्री में कई सारे ऐसे लोग हैं जो जानबूझकर या अनजाने में, ये तो मैं नहीं जानता हूँ, पर वे उसी नैरेटिव को आज भी आगे पुश करने का काम कर रहे हैं। यानी जिन तथाकथित इंटेलेक्चुअल्स ने, वामपंथियों ने या देश विरोधी ताकतों ने भारत को अंदर से अस्थिर करने का काम किया, हमें तोड़ने का, बांटने का काम किया, उसी नैरेटिव को आज भी हम देख रहे हैं कि फिल्म इंडस्ट्री के माध्यम से कई सारे फिल्म मेकर्स के द्वारा उसी नैरेटिव को आगे पुश करने का काम किया जा रहा है। स्वतंत्रता से पहले अगर हम देखें तो ब्रिटिशों ने हमें जात पात में बांटा, झूठी आर्यन इन्वेजन थियरी लाकर हमें साउथ और नॉर्थ में बांटा और ट्राइबल्स की रक्षा करने के नाम पर इन्हीं ब्रिटिशों ने पूरे के पूरे नॉर्थ ईस्ट को एवेंजलिस्ट्स और मिशनरीज के हाथों में सौंप दिया था। और सबसे दुख की बात तो यह है कि स्वतंत्रता के बाद में वेरियर एल्विन नाम का एक ब्रिटिश मिशनरी था जिस पर कई सारी ट्राइबल गर्ल्स को, कई सारी जनजातीय समूह की छोटी छोटी बच्चियों को एक्सप्लॉइट करने का, सेक्सुअली एक्सप्लॉइट करने का आरोप लगा हुआ था। ऐसे एल्विन के साथ में नेहरू सरकार ने एक समझौता किया था जिसे नेहरू एल्विन एग्रीमेंट कहा जाता है। इस एग्रीमेंट के अंतर्गत नेहरू सरकार ने वेरियर एल्विन को नॉर्थ ईस्ट के ट्राइबल्स अफेयर्स का एडवाइज़र बनाया था। अब इस वेरियर एल्विन पर मैंने दो वर्ष पहले एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो का एक छोटा सा पार्ट आप यहाँ पर देखिए।
और जो नॉर्थ ईस्ट है उसको कन्वर्ट करने का कन्वर्ट करने में जो सबसे बड़ा हाथ है वो डॉक्टर वेरियर एल्विन का माना जाता है। एल्विन एक ब्रिटिश मिशनरी था। अभी जो डॉक्टर वेरियर एल्विन है इसके और नेहरू के बीच में एग्रीमेंट हुआ था। नेहरू ने एल्विन को नॉर्थ ईस्ट के ट्राइबल अफेयर्स का एडवाइज़र बनाया था। इसी कारण नॉर्थ ईस्ट विकास से दूर रहा, वहाँ पर विकास नहीं हो पाया, क्योंकि उनकी ये मान्यता थी कि भाई अगर नॉर्थ ईस्ट में विकास होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह का विकास होता है, तो जो ट्राइबल्स की संस्कृति है वो नष्ट हो जाएगी। <laughs> पर उनके अनुसार वहाँ पर अगर कन्वर्जन होता है तो ट्राइबल्स की संस्कृति नष्ट नहीं होगी, पर विकास से संस्कृति नष्ट हो जाएगी। इस क्या इससे बेतुका लॉजिक आपने कभी सुना है? अब देखिए, एल्विन ने उन्नीस सौ चालीस में तेरह साल की एक गरीब गौंड समाज की तेरह साल की बच्ची से शादी की थी जिसका नाम कोसी था। और उसके अगले वर्ष जब कोसी चौदह वर्ष की हुई तो उसे एक बच्चा हुआ एल्विन से। तेरह साल की बच्ची से केवल उसने शादी की थी और आठ वर्ष के बाद में उसने कोसी को तलाक दे दिया। उसके बाद में फिर से उसने एक लड़की से शादी की, आदिवासी समाज की गरीब लड़की से शादी की जिसका नाम लीला था।
ये सब उन्नीस सौ चालीस में उसने तेरह वर्ष की लड़की से शादी की थी। ये सब पता होते हुए भी स्वतंत्रता के बाद में नेहरू और एल्विन के बीच में एग्रीमेंट हुआ। नेहरू ने एल्विन को ट्राइबल अफेयर्स का वहाँ पर एडवाइज़र बनाया। इसके साथ में ही एंथ्रोपोलॉजिकल वगैरह वो एडवाइज़र भी वहाँ पर नेहरू नेहरू सरकार के द्वारा उसे बनाया गया था। और इसके बाद में पिछले कुछ दशकों में नॉर्थ ईस्ट में किस प्रकार से कन्वर्जन हुआ वो तो हमने देखा ही, और उसके परिणाम स्वरूप पिछले कुछ दशकों में पूर्वोत्तर के कई राज्यों कई राज्यों में बहुत तेज़ी से धर्मांतरण हुआ है। जैसे कि मिजोरम आप देखिए, वहाँ पर अट्ठासी परसेंट ईसाई जनसंख्या है, नागालैंड में नब्बे प्रतिशत, मेघालय में पचहत्तर प्रतिशत, इसी प्रकार से दूसरे भी अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर आदि जो पूर्वोत्तर के राज्य हैं वहाँ पर हिंदू अल्पसंख्यक है। स्वतंत्रता के समय नागालैंड की ईसाई जनसंख्या बीस प्रतिशत थी, जो आज नब्बे प्रतिशत हो गई है। ये कन्वर्जन के हालात इतने ज़्यादा गंभीर है कि देखिए अभी पिछले ही वर्ष हैप्पी डेबरमा नाम के एक <clears throat> नौवीं कक्षा के छात्र, उसको इतना ज़्यादा पीटा गया, इतना ज़्यादा पीटा गया कि इंटरनल इंजरीज की वजह से उसकी मृत्यु हो गई। क्यों पीटा गया? क्योंकि उसने वहाँ पर धर्मांतरण का विरोध किया था, ये स्कूल मैनेजमेंट पर आरोप है। उसी स्कूल में उसके ही पिछले वर्ष एक और लड़की ने आत्महत्या की थी, उसने भी इसी प्रकार से धर्मांतरण का विरोध किया था, ये आरोप है।
दोस्तों, जो लोग भारतीय राजनीति को पिछले कई वर्षों से फॉलो करते आए हैं, देखते आए हैं, उन्हें ये पता ही होगा कि दो हज़ार चौदह से पहले तक किस प्रकार से नॉर्थ ईस्ट को पूरी तरीके से अलग थलग कर दिया गया था। नॉर्थ ईस्ट को कभी भी मुख्यधारा में जुटने ही नहीं दिया था। और इसके लिए मैं कांग्रेस के साथ में ही मीडिया और Bollywood को सबसे ज़्यादा जिम्मेदार मानता हूँ। मीडिया की अगर हम बात करें तो आ, आप अभी भी पिछली रिपोर्ट्स, न्यूज़ रिपोर्ट्स वगैरह उठाकर देख लीजिए, दो हज़ार चौदह से पहले तक नॉर्थ ईस्ट में कब इलेक्शंस होते थे, क्या होता था, क्या नहीं होता था, वहाँ पर कोई वहाँ की कोई बड़ी न्यूज़ हो, कोई प्रचार सभा आदि हो, कभी भी जो नेशनल मीडिया है वो नॉर्थ ईस्ट को रिपोर्ट नहीं करती थी। वहाँ की जो मुख्य मुख्य न्यूज़ आदि है उसको रिपोर्ट नहीं किया जाता था। और Bollywood के बारे में तो कुछ कहने की आवश्यकता ही नहीं है। स्वतंत्रता के पचहत्तर वर्ष के बाद भी आज तक हमने नहीं देखा कि Bollywood ने अपने किसी बड़ी कमर्शियल फिल्म में किसी नॉर्थ ईस्ट के कलाकार को मुख्य भूमिका में लिया हो, या लचित बोरफुकान जी के बारे में, अहम साम्राज्य के बारे बारे में कभी बात भी की हो। उन पर फिल्म बनाना तो बहुत दूर की बात है, कभी आज तक बात भी की हो ये हमने नहीं देखा है। हाँ, मुगलों का महिमा मंडन करने के लिए Bollywood ने कई सारी फिल्में बनाई हैं, उसके लिए Bollywood के पास में समय है, पैसा है, सब कुछ है। पर जिन मुगलों को अहोम साम्राज्य ने सत्रह बार हराया, हाँ? लचित बोरफुकान जी के शौर्य के बारे में, पराक्रम के बारे में कभी भी Bollywood ने आज तक बात नहीं की। और अभी पिछले दो तीन वर्षों में जो कुछ आ, हमने देखा कि नॉर्थ ईस्ट के कलाकारों को कुछ भूमिकाओं में लिया भी गया, तो वो केवल एक सहायक कलाकार के रूप में, और उनमें भी वो फिल्में या वेब सीरीज अगर आप देखेंगे तो उसके पीछे भी एक अलग ही एजेंडा Bollywood का अपना दिखाई देता है। तो Bollywood के बारे में सच कहे तो कुछ बात करके फ़ायदा ही नहीं है। और आज देखिए दो हज़ार चौदह के बाद में जब नॉर्थ ईस्ट में हम हर क्षेत्र में इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास देख रहे हैं, चाहे वो बिजली हो, सड़क हो, रेलवे हो, वायु मार्ग हो, हर एक क्षेत्र में हम नॉर्थ ईस्ट में विकास देख रहे हैं, वो भी कई कई गुना ज़्यादा तेज़ी से।
जिस नॉर्थ ईस्ट को दो हज़ार चौदह से पहले तक विकास से पूरी तरीके से एक प्रकार से दूर रखा गया था, ये कहकर कि भाई वहाँ पर ट्राइबल्स की जो संस्कृति है वो नष्ट हो जाएगी। <laughs> पर आज हम नॉर्थ ईस्ट में बहुत तेज़ी से हर एक क्षेत्र में विकास कार्य देख रहे हैं। और स्वतंत्रता के बाद में नॉर्थ ईस्ट में कई सारे अलगाववादी संगठन हमने देखे जिन्होंने कभी भी नॉर्थ ईस्ट में शांति नहीं आ, आने दी। एक प्रकार से अशांति बनाकर रखने का उन्होंने नॉर्थ ईस्ट में हमेशा से प्रयास किया। यानी एक तरफ तो विकास कार्य कभी पहुंचने नहीं दिए, नॉर्थ ईस्ट को कभी मुख्य धारा में आने नहीं दिया गया, और इस कारण से नॉर्थ ईस्ट की जो जनता है उनके मन में एक असंतोष इस कारण से हमेशा से ही रहा है। और फिर इसके आड़ में कई सारे फिर अलगाववादी संगठनों को भी आ, कुछ देश विरोधी ताकतों ने और कुछ राजनेताओं ने उनको एक प्रकार से ताकत देने की काम की, ये हमने देखा। पर देखिए दो हज़ार चौदह के बाद में आज नॉर्थ ईस्ट मुख्य धारा में आ रहा है, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास हो रहा है। आज आप देखिए नॉर्थ ईस्ट के कई सारे नेताओं को पूरे देश भर में किस प्रकार से प्रेम मिल रहा है। नॉर्थ ईस्ट में कोई भी इलेक्शन हो तो उसके बारे में भी पूरे देश भर में मेन स्ट्रीम मीडिया में, नेशनल मीडिया में उसके बारे में चर्चा हो रही है, ये आज हम देख रहे हैं। और सबसे महत्वपूर्ण जो मोदी सरकार की अचीवमेंट रही है दो हज़ार चौदह के बाद में, इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास तो रहा ही है, पर जो अलगाववादी संगठन स्वतंत्रता के बाद में हमने कई सारे देखे, उनमें से ज़्यादातर संगठनों ने भारत सरकार के सामने समर्पण कर दिया है, मास सरेंडर किया है, और वो भी सब कुछ बिल्कुल शांति से। अभी दो हज़ार बीस में ही बोडो अकॉर्ड साइन किया गया। और देखिए केवल ये एक बोडो सेपरेटिस्ट ही नहीं, इसके साथ में देखिए United Liberation Front of Assam, Karbi separatists, उन्होंने भी मोदी सरकार आने के बाद में समर्पण कर दिया कार्बी सेपरेटिस्ट ने। इसके बाद बोडो सेपरेटिस्ट के बारे में तो मैंने अभी बात की ही, दो हज़ार बीस में बोडो अकॉर्ड को साइन किया गया, ये सबसे बड़ी अचीवमेंट मैं कहूँगा। इसके बाद नागालैंड में भी कई सारे ऐसे अलगाववादी मूवमेंट चली थी। मिजो नेशनल फ्रंट ने तो मिजोज के लिए एक अलग से क्रिश्चियन नेशन की मांग की थी। ऐसे कई सारे अलग अलग अलगाववादी संगठन थे दो हज़ार चौदह से पहले तक, जिन्होंने एक हिंसक मार्ग से अपने लिए एक अलग पूरे देश की मांग की हुई थी। पर आज अगर हम देखें तो उनमें से ज़्यादातर अलगाववादी संगठनों ने भारत सरकार के सामने दो हज़ार चौदह के बाद में समर्पण किया है। और दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण बात, मोदी सरकार ने दो हज़ार चौदह के बाद से अभी तक नॉर्थ ईस्ट के ज़्यादातर क्षेत्रों से आफ्सपा को ऑलरेडी हटा दिया है, क्योंकि अभी वहाँ पर आफ्सपा की आवश्यकता ही नहीं रही।
पर दो हज़ार चौदह के बाद में कई बड़े बड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको, जो इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास है, चाहे वो रेलवे हो या रास्ते हो या वायु हो, वायु मार्ग हो, हर जगह पर बहुत ज़्यादा तेज़ी से नॉर्थ ईस्ट में विकास हुआ है। और ख़ास तौर पर जो B R O, border road organisation, जो रक्षा मंत्रालय के अंडर आता है, उन्होंने एल ई सी के क्षेत्र पर बहुत ज़्यादा तेज़ी से रास्ते हो गए, ब्रिज हो गए, इनका निर्माण किया है। जैसे कि प्रोजेक्ट विजयक हो गया या फिर श्योक नदी पर जो ब्रिज कंप्लीट किया गया।
और भी ऐसे कई सारे प्रोजेक्ट्स हैं। बी आर ओ का पूरा अलग से यूट्यूब चैनल है, आप देख सकते हैं पिछले चार पाँच वर्षों में कितना तेज़ी से कैसे कैसे जगहों पर उन्होंने इन रोड्स को कंप्लीट किया है, ब्रिजेस को कंप्लीट किया है, जहां पर आप कल्पना भी नहीं कर सकते कि यहाँ पर रोड बन सकते हैं। वो वीडियोज़ आप देखिए। तो इतना तेज़ी से नॉर्थ ईस्ट में अभी विकास कार्य हो रहे हैं, जैसे कि ढोला सादिया ब्रिज या फिर बोबी गिल ब्रिज या एक लाख करोड़ के जो हाईवे के प्रोजेक्ट्स हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बोडो एकॉर्ड, जिससे दशकों पुराना जो विवाद था वो समाप्त हुआ है। दोस्तों, जो पूर्वोत्तर भारत कांग्रेस की नीतियों के कारण हमेशा से मुख्यधारा से दूर रहा है, वो पूर्वोत्तर भारत अब मुख्यधारा से जुड़ रहा है। देश के लोग अब पूर्वोत्तर भारत के नेताओं को, वहाँ के खिलाड़ियों को अपने आदर्श के रूप में उन्हें फॉलो कर रहे हैं।
तो इतना सारा जो पॉजिटिव चेंज हम दो हज़ार चौदह के बाद में नॉर्थ ईस्ट में देख रहे हैं, नॉर्थ ईस्ट मुख्य धारा के साथ में किस प्रकार से जुड़ रहा है, ये आज हम जब देख रहे हैं, तो अभी Bollywood अभी Anek जैसी फिल्में फिल्म लेकर के सामने आया है। अब Trailer से अगर हम देखें Anek के, तो आ, एक प्रकार से जो अलगाववादी है उनके प्रति सिंपैथी बनाने का प्रयास किया है, ये भी हम हम हमें देखने को मिल रहा है। एक सीन में Ayushmann Khurrana का कैरेक्टर ये कहता है कि जो एक अलगाववादी नेता है वो वहाँ के लोगों की आवाज़ है, इस प्रकार की वो बात कर कर रहा है। और इसके साथ ही Ayushmann Khurrana का Trailer के एंडिंग में एक डायलॉग है कि भाई ये आ, ऐसा तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि भाई कुछ लोग शांति स्थापित करना ही नहीं चाहते नॉर्थ ईस्ट में। अब ये जो डायलॉग है ये दो हज़ार चौदह के पहले अगर Bollywood किसी फिल्म में लेकर के आता तो सम, समझ भी सकते थे, पर आज जब कई सारे अलगाववादी संगठनों ने समर्पण कर दिया है तो अभी Bollywood आ, फिर से उन अलगाववादी ताकतों को इस एक प्रकार से उनके प्रति सिंपैथी बनाने का प्रयास शायद कर रहा है, ऐसे तो Trailer से लग रहा है। और जिस Bollywood ने हमेशा से ही नॉर्थ ईस्ट को इग्नोर किया है, वो जब एकता वगैरह की बात करता है तो वो तो भाई केवल हास्यास्पद लगता है।
सबसे ज़्यादा नॉर्थ ईस्ट के साथ में किसी ने भेदभाव किया है तो वो इसी Bollywood ने किया है, और अब यही लोग भारत को रेसिस्ट होने का सर्टिफिकेट दे रहे हैं। वाओ, ये कितना हास्यास्पद है। आप देखिए दोस्तों, मेरे मत में कुछ ऐसी गिनी चुनी चुनिंदा घटनाओं को लेकर निगेटिविटी फैलाने की अपेक्षा Bollywood को हमारे नॉर्थ ईस्ट के कलाकारों को बड़ी बड़ी मेन स्ट्रीम Bollywood की फिल्मों में मुख्य भूमिका में लेना चाहिए और ये देश उन फिल्मों का स्वागत करेगा, मैं विश्वास से कहता हूँ।
तो मुख्य धारा में आज नॉर्थ ईस्ट के कलाकारों को लाने की आवश्यकता है। लचित बोरफुकान जी के शौर्य पराक्रम पर फिल्म बनाने की आवश्यकता है, अहम साम्राज्य पर फिल्म बनाने की आवश्यकता है, और ये बताने की आवश्यकता है कि हम सब की संस्कृति, हमारा इतिहास एक ही है। हम कामाख्या मंदिर को अगर, जो इक्यावन शक्तिपीठ है उनमें से एक कामाख्या मंदिर आसाम में है, जिसका जीर्णोद्धार गोंड साम्राज्य के राजा नर नारायण जी ने, अहोम साम्राज्य ने जिसका जीर्णोद्धार किया हुआ है। तो हमारा, हम सबकी संस्कृति, कल्चर, इतिहास एक ही है, एक धारा से हम जुड़े हुए हैं। तो जो लोग हमें बांटने का काम करते हैं, मैं तो यही कहूँगा कि भाई उन्हें बस हमें इग्नोर करना चाहिए। बाकी इसमें कोई संदेह नहीं कि Trailer से कम से कम Anek ये film technically extremely well made लग रही है। बाकी फिल्म बनाने के पीछे की भावना क्या है वो तो हमें फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा, पर अभी तो कुछ जो वाइब्स है जो इस Trailer से आ रहे हैं वो कुछ सही नहीं लग रहे हैं।
बाकी Bollywood का तो हमने देखा ही है, हमेशा का ही काम है, चाहे अलगाववादी हो, नक्सली हो, आतंकवादी हो, उनके प्रति सिंपैथी पैदा करने का काम Bollywood हमेशा से ही करता है। Bollywood के अनुसार तो भाई नक्सली अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, ऐसे कई सारी फिल्में Bollywood आज तक सामने लेकर के आया है। आ, नक्सली हो, आतंकवादी हो, अलगाववादी हो, वो Bollywood के अनुसार अपने हक के लिए लड़ते हैं <laughs> या उनके प्रति सिंपैथी पैदा करने का ये काम करते हैं। अब देखते हैं Anek में उन्होंने क्या दिखाया है। आ, बाकी दोस्तों, आपने इस, इस ये Trailer देखने के बाद में आपके मन में क्या विचार आए, आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।